दोस्तों Chrome ब्राउज़र एक ऐसा ब्राउज़र है जो सभी Android फ़ोन के अंदर आता है, लेकिन कभी दोस्तों आपने सोचा है इस Chrome ब्राउज़र के अंदर ऐसे ऐसे खतरनाक सेटिंग है, ऐसे ऐसे खतरनाक फीचर हैं जो आपके फ़ोन की Battery backup को इतना ज़्यादा बढ़ा देंगे ना, जब आप एक बार चार्ज करेंगे ना तो आपके फ़ोन की बैटरी तीन दिन तक चलेगा सिर्फ एक बार चार्ज करने पर। सिर्फ आपको करना क्या होगा, Chrome ब्राउज़र के अंदर जो खतरनाक फीचर है दिए हुए हैं उसे आपको बंद कर देना है। सही सुना गाइस आप लोगों ने, अभी तक Chrome ब्राउज़र से सिर्फ आपने ब्राउजिंग किए होंगे, लेकिन आज आप अपने Chrome ब्राउज़र से Battery backup बढ़ाने वाले हैं, जिसे देखकर खुद चौंक जाओगे। उसके, उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, अगर आपके फ़ोन का बैटरी हेल्थ ख़राब है, Battery backup बहुत ख़राब हो गया है, एक दो दिन भी नहीं चल रहा है, इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाइस कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों हम Chrome ब्राउज़र के सभी फीचर के बारे में बता देता हूं, जिससे आप अपने फ़ोन के Battery backup इतना ज़्यादा बढ़ा दोगे। एक बार चार्ज करने पर लगभग दोस्तों तीन दिन तक आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो चलने वाला है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन का जो Chrome ब्राउज़र है उसे ओपन कर लेना है। ठीक है दोस्तों, ओपन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे अपने Chrome ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे आप Chrome ब्राउज़र को ओपन करोगे दोस्तों तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। जो यहाँ पे आपका प्रोफाइल लोगो है, आपको इस पे एक बार क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा सिंक। यहाँ पे देख सकते हैं ये सेटिंग है, ये आपके फोन में ऑन होगा और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सही सभी जगह पे सही का निशान लगा होगा। इस सेटिंग को यहाँ से ऐसे बंद कर देना है। जैसे आप इस सेटिंग को बंद करोगे दोस्तों तो यहाँ पे आपका सारा यहाँ पे देखिएगा कि ऑन हो जाएगा ये सेटिंग। यहाँ से इस, इस जैसे यहाँ पे बुक मार्क्स है, हिस्ट्री है, पासवर्ड है, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों बहुत सारे ऐसे सेटिंग आपको ऑन देखने को मिलेंगे। इस सेटिंग से आपको इस सेटिंग के बारे में पता नहीं है, मगर ये सेटिंग जो है आपको फोन के बैटरी को बहुत काफी ज्यादा इंक्रीज करता है। तो आपको यहाँ पे इस सेटिंग को, सारे सेटिंग को क्या कर देना है, अनटिक कर देना है। यहाँ से अनटिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों एक एक करके आपको अनटिक कर देना है। यहाँ से एक एक करके आपको सब सारे को अनटिक कर देना है दोस्तों। यहाँ पे ऐसे करके अनटिक कर देना है। जब आप अनटिक कर दोगे, अनटिक कर दोगे दोस्तों यहाँ पे, तो यहाँ पे आपके Chrome ब्राउजर के अंदर सिंक के अंदर कोई भी ब्राउजिंग नहीं होगा और कोई भी आपका यहाँ पे बैटरी कंज्यूम नहीं होगा। यहाँ पे फर्स्ट सेटिंग को कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाओगे दोस्तों, यहाँ से बैक जाओगे तो यहाँ पे थ्री डॉट देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ सेटिंग का ऑप्शन है, सेटिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक चीज आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, जब यहाँ पे आप आओगे ना दोस्तों तो यहाँ पे एक चीज देखने को मिलेगा, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करोगे दोस्तों तो आपके अंदर देखिए दोस्तों यहाँ पे क्लियर ब्राउजिंग डेटा का ऑप्शन है। क्लियर ब्राउजिंग डेटा पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे क्लियर ब्राउजिंग डेटा पे, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जब आप क्लियर ब्राउजिंग डेटा पे क्लिक करोगे तो आपके फोन के अंदर ये देखिए ऑन मिलेगा। यहाँ पे होता क्या है ना दोस्तों कि आप जब भी कुछ भी चीज को आप गूगल पे या Chrome Browser पे सेव करते हो तो यहाँ पे आपका डाटा जो है ना सेव होता है। यहाँ पे देखिए क्लियर ब्राउजिंग डाटा यहाँ पे सेव होते रहता है। तो यहाँ पे आप अगर आप यहाँ पे जो जो सेव है दोस्तों अगर आप उसी को छोड़ देते हैं तो यहाँ पे बहुत सारा डाटा आपका कलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे देखिए यहाँ पे लास्ट आवर दिया हुआ है ना, इस पे आपको क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पे क्या करना है कि आपको कर देना है यहाँ लास्ट 24 आवर्स, यहाँ सात लास्ट सात दिन, यहाँ चार वीक ऑल टाइम का। तो आपको यहाँ पे 24 आवर क्यों क्या होगा ना दोस्तों, अगर 24 घंटे के अंदर कोई भी चीज आपको सर्च किए हैं, डाटा कलेक्शन हुआ है, तो यहाँ से ऑटोमेटिक जो है ना आपका डाटा क्लियर डाटा हो जाएगा। तो आपको यहाँ से 24 आवर्स पे आपको यहाँ पे कर देना है दोस्तों। जब आप 24 आवर पे यहाँ पे कर देंगे तो यहाँ पे 24 आवर्स आपको दिखाई देगा। तो यहाँ से को आपका जो Chrome Browser का डाटा है ना वो 24 आवर्स में क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो आपको यहाँ पे ये सेटिंग को कर लेना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे क्लियर डाटा पे क्लिक करके तो यहाँ से जो आपका डाटा, यहाँ से आपका बैटरी और इंटरनेट दोनों सेव हो जाएगा। यहाँ पे ये सेटिंग करना है, दो नंबर का सेटिंग था दोस्तों। अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आइएगा तो यहाँ पे यहाँ पे एक देखिए एक सेटिंग मिलेगा, नीचे आइएगा तो सेव ब्राउजिंग का थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन जाएगा तो सेव ब्राउजिंग का यहाँ पे सेटिंग मिलेगा, जो तीसरा नंबर का सेटिंग है, इस पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके फोन के अंदर नो प्रोटेक्शन पे होगा या स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन पे, तो आपको दोस्तों अगर यहाँ पे रहेगा तो जैसे आप किसी भी ब्राउजिंग को, जैसे किसी भी वेबसाइट को आप Chrome Browser पे खोलते हैं तो वहाँ पे कोई गलत वेबसाइट है तो वहाँ पे क्या होगा ना कि आपको लेकर चल जाएगा, जिससे आपका फोन दिक्कत होगा, वह गलत वेबसाइट सर्च करेंगे तो आपका फोन हैक भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इनहेंस प्रोटेक्शन पे आपको कर देना है, जिससे ये आपको जाने नहीं देगा, आप खुद यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जिससे आपका बैटरी और इंटरनेट काफी ज्यादा बचेगा। तो यहाँ पे ये तीन नंबर का सेटिंग आपको कर लेना है यहाँ से। अब यहाँ से बैक चले जाना है, बैक जाइएगा दोस्तों, फिर यहाँ से दोस्तों आप थोड़ा सा स्क्रोल डाउन करिएगा, यहाँ से बैक चले बैक जाइएगा दोस्तों तो यहाँ पे देखिए एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है दोस्तों नोटिफिकेशन। तो नोटिफिकेशन वाला जो यहाँ पे देखिए दोस्तों नोटिफिकेशन का सेटिंग आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ Chrome Browser के नोटिफिकेशन से आपको कोई लेना देना नहीं है, आप यहाँ नोटिफिकेशन से भी आपका बैटरी बहुत खर्च होता है, तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन को भी बंद कर दीजिएगा। जब आप नोटिफिकेशन को बंद कर दीजिएगा तो यहाँ पे भी आपका बैटरी बहुत ज़्यादा बचत होगा। तो यहाँ पे ये चार नंबर का सेटिंग था दोस्तों। अब हम एक पाँच नंबर का सेटिंग बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों पांच नंबर का भी सेटिंग आपको कर लीजिए। बैक चलिए जाइए।
और यहाँ पांच नंबर का जो सेटिंग है दोस्तों जिसका नाम है थीम, यहाँ थीम पे आपको क्लिक करना है। जैसे थीम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लाइट मोड पे होगा, आपको डार्क मोड में कर देना है। जब यहाँ डार्क मोड में करेंगे दोस्तों तो कुछ आपका इस तरह से डार्क मोड में हो जाएगा और बिल्कुल आपका बैटरी तीन से चार दिन चलेगा। वीडियो बना रहे इसलिए हम लाइट मोड में कर रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ पे हम लाइट मोड में कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, अगर ये Chrome Browser के अपने फोन में पांचों सेटिंग को ऑन कर देते हैं, बंद कर देते हैं, तो जिससे आपका बैटरी पाँच दिन तक चलने वाला है दोस्तों। तो I hope दोस्तों हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार है तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक ले बाय बाय।